Hello namaskar दोस्तों, और आप सभी लोगों का स्वागत है लर्न विद SATISH चैनल में। और, और आज हम आप सभी लोगों के लिए एक नई हिंदी, हिंदी ऑडियो क्लिप लेकर आए हैं जो कि DHIRUBHAI AMBANI के ऊपर है, जो कि उद्योग जगत के बहुत बड़े शख्स हैं, जिनके बारे में आप उनके पूरी Biography के बारे में, उनका पूरा अ, मतलब सफलते, सफलता के मंत्र के बारे में, उन्होंने कैसे कैसे अपने जीवन में सारी चीज़ें की, तो उसका हम पूरा हम ऑडियो क्लिप आपको उसकी उनकी पूरी बुक का ऑडियो क्लिप हम आपको हिंदी में प्रोवाइड कराने जा रहे हैं। और अगर हम इसकी विषय सूची की बात करें तो हमारे पास विषय सूची में टोटल, अ, हमारे पास 24 चैप्टर्स हैं और इन 24 चैप्टर्स को मैं स्टार्ट करूंगा और आप सभी लोग हिंदी ऑडियो क्लिप के जरिए से आप, अ, इसका आनंद उठा सकते हैं और आसानी से पढ़कर सारी चीज़ें इनके बारे में समझ सकते हैं। इनकी होल Biography को मैं ऐड करने वाला हूं, तो आप सभी लोग पेज को लाइक ज़रूर कर दीजिए करिए अगर आप लोगों को अच्छा लगता है पेज तो। और तो चलो हम स्टार्ट करते हैं इस ऑडियो क्लिप को। तो उद्योग, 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 उद्योगपति धीरज लाल हीराचंद अंबानी अपने जीवन काल, जीवन काल में एक जाना पहचाना नाम बनकर उभरे व dhirubhai ambani के नाम से जाने गए। तो एक साधारण अध्यापक के इस पुत्र ने अपने उद्यम व संकल्प के बल पर वैश्विक परिदृश्य, परिदृश्य में भारत में होने वाली अर्थव्यवस्था संबंधी बदलावों में अहम भूमिका निभाई। वे मात्र 17 वर्ष की आयु में लंदन गए थे। वहां एक साधारण कर्मचारी के रूप में काम करने पर भी उन्होंने, उन्होंने स्वयं को एक उद्योगपति ही माना। वह, वह उसी रूप में सोचा। वे अपने मन में एक विशाल कंपनी खोलने का अपना सपना लिए सैल ऑयल कंपनी के लिए कार्य कर रहे थे। वे 50,000 की पूंजी के साथ अदन से लौटे और कुछ ही दस, दशकों बाद उनके औद्योगिक घराने के सा, की सामर्थ्य 50,000 करोड़ रुपए से भी ऊपर हो गई। ग्राहकों के प्रति पूर्ण देखरेख के भाव ने उन्हीं, उन्हें, ने ही उन्हें एक सफल उद्यमी बनाने में मदद की। वैश्वीकरण के युग में उन्होंने अपने पारंपरिक मूल्य नहीं त्यागे। DHIRUBHAI AMBANI के जीवन का उदाहरण लेते हुए तथा उनके मूल्य अपनाकर हम भी सफल हो सकते हैं व प्रगति की राह पर अग्रसर हो सकते हैं। भारत का कारपोरेट जगत सदस्य गुजरात के इस ग्रामीण युवक का आभारी रहेगा जिसने इसे नए आयाम देते हुए वैश्विक पहचान दी। तो जन्म व बाल्यकाल। धीरजलाल अंबानी का जन्म 28 दिसंबर 1932 को गुजरात के जूनागढ़ जिले के चोरवाड़ नामक गांव में हुआ था। उनके पिता का नाम हीराचंद गोवर्धन दास व पेशे से अध्यापक थे। माता का नाम जमुना बेन था। परिवार बहुत असाधारण था। आर्थिक रूप से समृद्ध न होने पर भी वे लोग आत्मनिर्भर थे। पिता से ही उन्होंने जीवन के पहले सबक सीखे। उन्होंने, उन्हें गर्व, गर्व था कि उनके पिता अध्यापक जैसे प्रतिष्ठित पेशे से जुड़े थे, परंतु उन्हें यह सोचकर दुख होता था कि इतना प्रतिष्ठित पेशा भी उन्हें आर्थिक रूप से समृद्ध नहीं कर सकता था। यही कारण था कि उन्होंने पिता के पेशे को न अपनाने का निर्णय लिया। वे आरंभ से ही उसी पथ पर चले जो भाग्य ने उनके लिए तय कर रखा था। वे माता-पिता की चौथी संतान थे। तो परिवार की आर्थिक तंगी ने उन्हें एहसास दिला दिया कि शीघ्र ही परिवार के पालन पोषण का भार उन्हें ही उठाना होगा। यही कारण था कि वे अपनी शिक्षा पूरी नहीं कर सके। मैट्रिक की परीक्षा बाद ही उनका व्यावसायिक जीवन आरंभ हो गया। आरंभ में उन्होंने फेरी लगाने का कार्य भी किया। एक बार उन्होंने स्थानीय दुकानदार से मूंगफली के तेल का टीन उधार में ले लिया। वे उसे सड़क के किनारे बैठकर खुला बेचा। इसे कुछ ही रुपयों का लाभ हुआ जो उन्होंने मां को दे दिए। फिर वे स्कूल की छुट्टी के बाद गांव की हाट में भजिया बेचने की दुकान लगाने लगे।
तो अदन की ओर मैट्रिक परीक्षा का परिणाम भी नहीं आया था कि पिता ने उन्हें चोरवाड़ बुलाकर कहा, आ, मैं जानता हूँ कि तुम आगे भी आगे भी पाना चाहते हो, मैं तुम्हारी पाई का भार नहीं उठा सकता। मैं चाहता हूँ कि तुम परिवार के लिए चार पैसे कमाओ। तुम्हें तुम्हारे बड़ा भाई रमणीक भाई ने रमणीक भाई ने अदन में तुम्हारे तुम्हारे अदन में तुम्हारे लिए नौकरी की व्यवस्था कर दी है, तुम वहाँ चले जाओ। धीरू भाई पाने की इच्छा तो रखते थे, किंतु रोगी पिता की आंखों में देखते हुए अपना सपना भूल गए। अगले ही दिन वे पासपोर्ट बनवाने के लिए राजकोट चले गए। उन दिनों भारतीयों को अदन प्रवेश के लिए वीज़ा की आवश्यकता नहीं होती थी, किंतु यह अफवाह फैली थी कि वीज़ा की आवश्यकता कभी भी पड़ सकती है। उन्होंने झट से सारा प्रबंध कर लिया, उचित समझा। कुछ दिनों में ही वे मुंबई जा पहुंचे ताकि अदन जाने वाले जहाज़ पर रवाना हो सके। जहाज पर ही एक गुजराती समाचार पत्र में अपना परीक्षा परिणाम देकर जाना कि उन्होंने दूसरी श्रेणी में मैट्रिक की परीक्षा मैट्रिक पास कर ली थी। तो अदन में क्लर्क। अदन पहुंचते ही उन्होंने ऑफिस का काम संभाल लिया। वे ए सी ए ए बैसी एंड कंपनी में क्लर्क की नौकरी कर रहे थे। उन दिनों लंदन के बाद अदन ही व्यस्त व्यापारिक तेल बंदरगाह था, जहां से प्रतिवर्ष तेरह सौ जहाज व पंद्रह सौ स्टीमर रवाना होते थे। वहां यह कंपनी विशाल स्तर पर कार्य करती थी। बुकिंग से लेकर माल पहुंचाने तक की सारी जिम्मेवारी इसी की होती थी। तो यह यूरोपियन, अमेरिकी, अफ्रीका व एशियाई कंपनी के व्यापारियों एजेंट के तौर पर काम करती वह हर तरह के माल को यहाँ से वहाँ पहुँचाती, जिसमें चीनी, मसाले, अनाज, कपड़ा, ऑफिस की स्टेशनरी, यंत्र, मशीनरी व पेट्रोलियम उत्पाद आदि शामिल थे। धीरू भाई को पहले वस्तु विभाग में भेजा गया और फिर बाद में वे ऑयल जॉइंट सेल के लिए पेट्रोल उत्पादों का काम देखने लगे। तो व्यवसाय का पहला पाठ। धीरू भाई ने जल्द ही काम संभाल लिया। उन्होंने जल्द ही माल की क्रय विक्रय, मार्केटिंग, वितरण, पैसे के लेन देन आदि की गुण सीख लिए। वे दोपहर की छुट्टी के दौरान अदन के बाजारों में घूमते, जहां वे विभिन्न देशों से आए व्यापारियों को करोड़ों में पाउंड स्टर्लिंग का व्यापार करते देखते। धीरू भाई भी पैसा लगाना तो चाहते थे, पर वे दांव लगाने के लिए पैसा कहाँ पर दांव लगाने के लिए पैसा कहाँ था। वे काम के गुण सीखने के लिहाज से एक गुजराती व्यापारी फर्म को निःशुल्क सेवाएं देने लगे। वहां उन्होंने लेखा जोखा सीखा, जिसके अंतर्गत सभी जरूरी दस्तावेज बनाने, बैंक व बीमा कंपनियों से लेन देन की प्रणाली भी सीख ली। तो व्यापार का आरंभ। व्यापार के आरंभिक गुण सीखने के बाद वे भी मील की खरीद पर दांव लगाने लगे। यद्यपि उनके पास अपना पैसा नहीं था, किंतु अदन में मित्रों व व्यापारियों ने पैसा देना स्वीकार किया। उन लोगों के लिए घाटे का सौदा नहीं था, क्योंकि धीरू भाई का कहना था कि लाभ बांटा जाएगा और हानि होगी तो सारी जिम्मेवारी उनकी। वे प्रायः दोपहर को या शाम को छुट्टी के बाद स्थानीय बाजार में व्यापार करते दिखते। तो इस दौरान उन्नीस सौ चौवन में अदन में सैल तेल रिफाइनरी व पहला तेल बंदरगाह बना। उसी वर्ष वे गुजरात लौटे तथा उनका विवाह कोकिला बेन से हुआ। ए वैसी एंड कंपनी को ही सेल रिफाइनरी उत्पादों के वितरण का काम सौंपा गया। धीरू भाई की पाँच साल की मेहनत रंग लाई। उन्होंने पदोन्नति देकर नए बने बंदरगाह पर तेल भरने वाले स्टेशन स्टेशन भेज दिया गया। हालांकि काम मुश्किल था, पर उन्हें बहुत पसंद आया। यह उन्हें जहाज़ों में जाकर इंजन स्टाफ व नाविकों को नाविकों से दोस्ती करने के भरपूर अवसर मिले।
पहला कर्जा तकरीबन चार दशक पहले वित्तीय संस्था वित्तीय संस्था आई सी आई सी आई आई सी आई सी आई ने धीरू भाई को रिलायंस उद्योग के लिए पहला ऋण दिया। उन अधिकारियों ने सोचा तक नहीं था कि एक ही वर्ष में धीरू भाई फिर से उनके ऑफिस में तयशुदा कर्ज की दूसरी किस्त लेने आ पहुंचेंगे। तो संस्था का प्रबंध का प्रबंधीय निदेशक उस समय निचले दर्जे का अधिकारी था। धीरू भाई को देखते ही उसके मन ने गवाही दी कि उसके सामने बैठा गुजराती कोई साधारण व्यक्ति नहीं था। जब धीरू भाई एक ही साल में कर्जे की दूसरी किस्त लेने पहुंचे तो उसे यकीन हो गया कि उसे धीरू भाई को पहचानने में गलती नहीं की है। तो भारत भारत वापसी 1950 के अंत तक स्पष्ट हो गया था कि अदन में अधिक समय तक अंग्रेज राज नहीं टिक अंग्रेजी राज नहीं टिक पाएगा, क्योंकि स्वतंत्रता प्राप्त के लिए यमन यमनी आंदोलन तेज होता जा रहा था। हिंदुओं का विशाल समुदाय व पारसी गुजराती अदन से वापसी का प्रबंध प्रबंधन करने लगे। कुछ तो भारत लौटे, कुछ ने ब्रिटेन में बसने का निर्णय लिया। उन दिनों अदन में बसे भारतीयों को ब्रिटेन में रहने की इजाज़त थी। तो धीरू भाई के कुछ मित्रों ने उन्हें लंदन जाने की सलाह दी व कहा कि उन्हें कि वह वहाँ अपने प्रतिभा व गुणों का बेहतर प्रयोग कर पाएंगे। धीरू भाई स्वयं भी जानते थे कि उनके दिनों ब्रिटेन में बसने का अर्थ था सुख सुविधा व बहुत सा धन, जो कि भारतीय में इतनी जल्दी भारत में इतनी जल्दी हो पाना संभव नहीं था। तो उन उन्होंने सभी विकल्पों पर गौर किया। अब हाथ में थोड़ी बचत भी थी और एक नया व्यवसाय आरंभ करना चाह चाह रहे थे। उन्नीस सौ बावन में पिता चल बसे थे और अप्रैल में 1955 में धीरू भाई स्वयं मुकेश नामक पुत्र के पिता बन चुके थे। कोकिलाबेन व मुकेश भारत में थे। लंदन में काम खोजने का विचार तो लुभावना था, पर उन्हें लगा कि भारत उन्हें पुकार रहा था। तो भारत में आरंभ हुए। जानते थे कि भारत में भी काम खोलना कठिन नहीं होगा। पच्चीस वर्षीय धीरू भाई देश लौटे। उन्होंने थोड़ी सी पूंजी के साथ मुंबई में रिलायंस कमर्शियल कॉरपोरेशन की स्थापना की। अदन के बाजार का अध्ययन करने के कारण वे जानते थे कि वहाँ वे मसाले की आदि वस्तुओं की आपूर्ति कर सकते थे। उनकी कंपनी अदरक, हल्दी, इलायची व वस्त्र अदन भेजने लगी। वहाँ मांग की कोई भी वस्तु भिजवाती और वह मांग की कोई भी वस्तु भिजवाती थी। मतलब इनकी कंपनी। धीरू भाई ने किराए के मकान से व्यापार आरंभ किया। अंबानी दक्षिण मुंबई में चौथी मंजिल पर बने तीन कमरों वाले घर में रहते थे। धीरू भाई व उनका परिवार भा, परिवार भाई रमणीक व उनकी पत्नी नाटू के साथ रह रहे थे। धीरू भाई की व्यवसायिक बुद्धि रंग लाई व काम चल चल निकला। चार सालों में ही एक एक फिएट कार एक फिएट कार खरीदने लायक हो गए थे, जो उस समय के हिसाब से बड़ी बात थी। मध्यम वर्गीय कॉलोनी में फिएट का आना चर्चा का विषय था। तब तब मुंबई वासी बड़ा ही मेलजोल से रहते थे। तब उनके व्यवसाय का और भी विस्तार हो चुका था। तो परिवार का विस्तार, इस दौरान उनका परिवार भी विस्तृत हुआ। नौ वर्षीय मुकेश स्कूल जाने लगा था। उन्नीस सौ उनसठ में दूसरे पुत्र अनिल का जन्म हुआ। उन्नीस सौ इकसठ व उन्नीस सौ बासठ में दीप्ति व नीना नामक पुत्रियों ने जन्म लिया। अब वे दक्षिण मुंबई के एक बड़ा घर बड़ा घर सात अल्टामाउंट रोड पर आ गए थे।
तो उसके बाद अदन के मित्रों की सहायता। तो उन्नीस सौ अट्ठावन से उन्नीस सौ पैंसठ के सात सालों के दौरान रिलायंस तेजी से बढ़ी। धीरू भाई के अनेक मित्र व सहकर्मी भी इसमें शामिल हो गए। उनमें से अनेक तो अदन से थे जो समृद्ध धीरू भाई की सहायता पाने आए थे। अदन से आने वाला कोई भी परिचित खाली हाथ नहीं जाता था। धीरू भाई उसे उसके योग्य काम अवश्य सौंप देते थे। तो अब तो धीरू भाई मुंबई के यान बाजार व देश के हैंडलूम व पावरलूम केंद्रों में पहचान बना चुके थे। पर जब साठ के दशक के आरंभ में उन्होंने विस्कोस फेस्ट विस्कोस बेस्ट धागा चमकी बनाया तो वे अचानक प्रसिद्धि के शिखर पर जा पहुंचे। धीरू भाई अपने दल का नेतृत्व उसी तरह करते थे जिस प्रकार संयुक्त परिवार व मुखिया करता था। वे अपने लोगों की कमजोरियों को सम, समझते हुए खुले दिल से गलतियों को माफ़ करते हुए सहायता का अवसर पाने पर भी कभी पीछे न हटते और इस इसके बदले में उन्हें लोगों की पूरी वफादारी मिलती। तो ओनली बिमल ओनली बिमल मुंबई में धीरू भाई ने वही किया जो वे दूसरों से करने को कहते थे। वे अल्टामाउंट रोड फ्लैट पर खड़ी पुरानी कार में रिलायंस का माल भरते व पूरे शहर में दुकानों पर चक्कर लगाते हुए माल बेचते। रिलायंस ने यही ब, यही बाजी मार ली। सारा माल सीधा रिटेलर तक पहुंचने लगा। आज से पहले खुदरा व्यापारियों को इतने सस्ते दामों पर माल नहीं मिला था। इस तरह बिना किसी प्रचार या विज्ञापन के रिलायंस के बाजार ने पकड़ बना ली। इस दौरान रिलायंस इस दौरान परिवार ने रिलायंस फैब्रिक को बिमल का नाम दिया। तीनों अंबानी भाइयों में से सबसे बड़ा आ, के पुत्र का नाम भी बिमल ही था। तो मुंबई से गुजरात, मुंबई में मिली प्रारंभिक सफलता से धीरू भाई का आत्मविश्वास बढ़ा और वे ऊंची छलांग लगाने की तैयारी करने लगे। वे गुजरात लौटे। नरोदा में पंद्रह हजार की पूंजी से पूंजी से मिल मिल लगाई गई। धीरू भाई ने मिल के नए मिल के लिए सिंथेटिक फाइबर की बेच की बेच खरीद का धंधा शुरू किया। उन्होंने निर्नोल केमिकल से कच्ची सामग्री लेनी आरंभ की, पर पंद्रह ही वर्षों में सब बदल गया। अब वे उसी कंपनी को कच्चा माल देने लगे जिससे वे कच्चा माल लेते थे। तो उन्नीस सौ में वहीं उन्नीस सौ में कहीं जाकर धीरू भाई को ध्यान आया कि उनके ऑफिस के बाहर उनकी नाम पट्टी होनी चाहिए। सच सचमुच उनकी सादगी बेजोड़ थी। तब तक वह नरोदा व अहमदाबाद में छह दर्जन कर्मचारियों के साथ रैप निटिंग मशीनों पर वस्त्र उत्पादन भी शुरू कर चुके थे। तो रिलायंस तेजी से आगे बढ़ा। बिमल ने तरक्की की तो दूसरे शहरों के खुदरा व्यापारियों ने दूसरे ब्रांड बेचने छोड़ दिए। वे कहते थे कि हम सिर्फ ओनली बिमल ही बेचेंगे। तो धीरे धीरे ओनली मिल का नाम चमकने लगा। हालांकि कुछ साल बाद वह समय आया जब इसे कंपनी के सूत्र वाक्य के रूप में रिलायंस के अनूठे ओनली बिमल शोरूम के लिए चुना गया। रिलायंस तेजी से आगे बढ़ा। उत्पादन के चार पाँच साल में ही बुनाई की बीस मशीनें बुनाई की बीस मशीनें हो गईं। उन्नीस सौ बहत्तर से उन्नीस सौ तिहत्तर तक बुनाई लूसों की संख्या एक हो गई थी। तो पहला पब्लिक इशू 1977 के दौरान उन्होंने पहला पब्लिक इशू जारी किया, जारी करने की सोची। तब तक वे स्वयं को क्वालिटी फैब्रिक के उत्पादक के रूप में स्थापित कर चुके थे। इस तरह से भारत में एक नई अर्थव्यवस्था संस्कृति का जन्म हुआ। इससे पहले सभी व्यवसायी वित्तीय सहायता के लिए वित्तीय संस्थाओं पर निर्भर रहते थे। इन पारंपरिक वित्तीय स्रोतों का प्रयोग करने वाले व्यवसायिक स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद अपने पैर नहीं टिका सके। सारा लाभ कर्जे के भेंट चढ़ा चढ़ जाता। चढ़ जाता। उद्योगपतियों ने निजी संपत्तियाँ तो बनाई, पर उद्योग धंधे मंदे हो मंदे होते गए। केवल कुछ ही उद्योग ही जीवित रह सके। उन्नीस सौ सतहत्तर में धीरूभाई की पहल ने पीआर के माध्यम से सफलता अर्जित की। आलोचना व निंदा के बावजूद रिलायंस ने अपना काम जारी रखा। पूरे भरोसे भरोसे से निवेश करने वालों ने अपने निवेश का सौ गुना लाभ के रूप में पाया। शेयर और डिबेंचर के मामले में अंबानी ग्रुप लोकप्रिय हो गया। जनता ने धीरूभाई की महत्वाकांक्षी महत्वाकांक्षी परियोजनाओं के लिए वित्तीय सहायता प्रदान की। वित्तीय सहायता प्रदान की। तो पटल गंगा परियोजना उन्नीस सौ अड़सठ में विमल ब्रांड की स्थापना हुई और उन्होंने उन्नीस सौ बयासी में महाराष्ट्र में पटल गंगा में पॉलिस्टर फाइबर धागे का कारखाना खोला। उन्नीस सौ छियासी से उत्पादन आरंभ हो गया। फिर उन्नीस सौ अट्ठासी में पैरो पैरोक्सिलीन उत्पादन के लिए उसमें एक और इकाई जोड़ी गई। वे चाह वही वे नहीं चाहते थे कि उन्हें कच्चे माल के लिए किसी पर निर्भर रहना पड़े। प्रायः बड़ा उद्योगपति इस तथ्य पर ध्यान नहीं देते थे कि वे अपने उत्पादन के लिए बाहर से कच्चा माल खरीदते रहते हैं, जिससे उत्पाद की कीमत बढ़ जाती है। धीरू भाई ने इसे इस भूल को नहीं दोहराया। इस तरह उन्होंने अपने उत्पादकों को प्र, प्र, को प्रतियोगी कीमतों पर बाजार में उतारा व सफल रहे। विमल फैब्रिक बाजार में हमेशा आगे रहा क्योंकि उसके पास अपना कच्चा माल होता था। धीरू भाई अपने उत्पाद की उत्पादन लागत, ऊपरी खर्चे व अर्थव्यवस्था के सभी तकनीकी पहलुओं की सूक्ष्म जानकारी रखते थे। आधुनिक विचारधारा के व्यक्ति तो धीरू भाई कभी भी पुरानी व अप्रचलित परंपराएँ तोड़ तोड़ने से पीछे नहीं हटे। उनका मानना था कि यदि कोई आधुनिक सोच कहीं सार्थक मूल्य रखती है तो उसे अवश्य अपनाना होगा। उन्होंने अपनी सफलता का रहस्य बताते हुए कहा था, भारतीय उत्पादक उत्पाद आधुनिक होना चाहिए व गुणवत्ता अंतर्राष्ट्रीय होनी चाहिए, किंतु इस, इसकी कीमत बाजार में प्रतियोगी होनी चाहिए। उनके उत्पाद में यही चिंतन झलकता था। वे हमेशा दूसरों से तेज व आगे की सोचते थे, तभी उनकी प्रत्येक योजना सफल होती। हालाँकि किसी की सफलता दूसरों की जलन व निंदा का कारण भी बन जाती। यह भी ऐसा ही था, उनके आगे कोई टिक ना सका। तो प्रतिभा का स्वागत। धीरू भाई द्वारा प्रतिभा की खोज टैलेंट हट का उपाय भी काफ़ी प्रसिद्ध हुआ। वे हमेशा सुयोग्य व्यक्तियों की तलाश में रहते। जब वे किसी को अपने काम के लिए उपयुक्त पाते तो उसे निमंत्रित करते। बड़ी ही संतुलित बातचीत होती। उनकी प्रबंध प्रबंधकीय व इंजीनियरिंग प्रतिभाओं को वे अपने यहाँ काम करने की की पेशकश देते। हालाँकि यह काम इतना आसान नहीं होता था क्योंकि वे पहले से ही किसी प्रतिष्ठित संस्था को अपनी सेवाएँ दे रहे होते हैं। प्रायः वह अपने मालिकों के दुलारे भी होते हैं। वे इतनी आसानी से जाने पहचाने माहौल को छोड़ने के लिए राजी नहीं होते थे। कई सालों से पुरानी कंपनी के साथ काम करते हुए लगाव हो जाना स्वाभाविक ही था। वफादारी व निष्ठा का भी प्रश्न होता था। उन्हें लगता था कि कंपनी छोड़ने का मतलब होगा अपने मालिक से गद्दारी। सबसे बड़ा बाधा यह थी कि अपने जीवन में उच्च शिखर पर पहुँच चुके इन सफल लोगों के जीवन में ऊँचे मूल्यों का मोल था। पैसा तो कोई अहमियत ही नहीं रखता था। वे किसी भी कि वे किसी भी तरह का नैतिक नैतिक पतन सहन नहीं कर पाते थे, किंतु धीरू भाई किसी न किसी तरह उन्हें अपने यहाँ लाने में सफल हो जाते। उनके लिए यह एक आसान काम हो जाता। पहले वे इस प्रतिभा को तलाशते, फिर उसे कहा जा उसे कहा जाता कि कंपनी के लाभ के लिए रिलायंस टीम को उसकी आवश्यकता है। व्यक्ति विनम्रता से प्रस्ताव ठुकरा देता तो वे उसे हवाई टिकट भेजते व व्यक्तिगत बातचीत के लिए बुलाते। तकरीबन मामलों में तो व्यवसायी धीरू भाई से भेंट का अवसर नहीं गंवाते। उस व्यक्ति को को सुविधा दी जाती कि वह अपने हिसाब से भेंट का संयम समय रखें। इससे बड़ा ही अनुकूल प्रभाव पड़ता तथा उस व्यक्ति को लगता कि उसे आदर सम्मान दिया जा रहा था। टीम वर्क में भरोसा। तो धीरू भाई कहते थे कि किसी परियोजना की अंतिम तिथि तय कर कर देना ही काफ़ी नहीं होता। उम्मीद यही होनी चाहिए कि काम उसी तिथि से पहले समाप्त, उस तिथि से पहले समाप्त हो। उनके पुत्र भी इसी सूत्र वाक्य का पालन करते आ रहे हैं। पिता ने पुत्रों पर भी यथेष्ट छाप छोड़ी है। धीरू भाई बड़ी बड़ी परियोजनाओं का मानसिक चित्रण करते हुए उनके पुत्र बिना किसी बाधा के उन्हें ठोस रूप से दे देते। उस समय धीरू भाई जीवित थे व उनके पुत्र सक्रिय रूप से सहयोगी बनकर साथ दे, साथ थे। तो पिता के जीवन काल में पिता के जीवन काल में ही दोनों पुत्रों ने सारा कार्यभार अपने कंधों पर ले लिया था। पिता व पुत्रों में गहरी समझ व तालमेल था। वे प्रतिदिन सुबह के समय दो घंटे उद्योग से जुड़े मुद्दों पर चर्चा करते। उसमें दिन के कार्यक्रम व रणनीतियाँ भी शामिल होती थी। इन्हीं बैठकों में दूसरी कंपनियों के प्रबंधकों से मिली सलाहों पर भी विचार होता। इन बैठकों में बड़ी बड़ी समस्या हल हो जाती। यदि पूंजी की आवश्यकता होती तो मिलकर तय किया जाता कि पूंजी पूंजी का प्रबंध कहाँ से हो। यह भी देखा जाता कि किसी सरकारी नीति में फेरबदल के कारण उन्हें अपनी औद्योगिक नीति को बदलना होगा या नहीं। प्रत्येक के कर्तव्य व दायित्व निश्चित थे। इसी प्रकार पिता पुत्र एक टीम की तरह काम करते थे। धीरू भाई की सफलता का मंत्र। धीरू भाई के धीरू भाई के काम ही उनकी सफलता की दास्ताना। वे दूसरों की भलाई के लिए अपनी सफलता का मंत्र बताने में भी नहीं सकुचाते थे। वे प्रायः अपने लोगों में उत्साह व प्रेरणा का संचार करने के लिए अपने सफल मंत्रों को नारों में बदल देते। किसी बड़ी प्रबंधकीय संस्था से डिग्री न लेने के बावजूद उनका अनुभव ही व्यवसायिक कौशल रखता था और वे सबके बीच इसी अनुभव के बल पर प्रबंधन गुरु कहलाए।
तो परिवार वृक्ष तो 28 दिसंबर 1932 को हीराचंद गोवर्धन दास अंबानी के घर एक पुत्र ने जन्म लिया, जिसका नाम धीरजलाल हीराचंद अंबानी रखा गया। पिता को अनुमान तक नहीं था कि उनकी चौथी संतान अंबानी परिवार को भारतीय कारपोरेट जगत का जाना पहचाना नाम बना देगी, जो कि फॉर्च्यून व फोर्ब्स जैसी पत्रिकाओं में स्थान पाएगा। बाद में यह नाम छोटा होकर dhirubhai ambani हो गया। बेशक वे लंबे नाम के साथ समय बर्बाद करने वालों में से नहीं थे। बड़ा नाम लेने में समय नष्ट होता था। जब उनका जन्म हुआ तो परिवार में एक भाई व दो बहन थी। उनके उनके बाद एक और भाई का जन्म हुआ। इस प्रकार वे तीन भाई थे तथा दो बहनें थीं। बड़ी बहन त्रिलोचना का विवाह लालू भाई मेसवानी से हुआ। उनके पुत्र रसिक लाल मेसवानी का विवाह रजनी बेन से हुआ। उनके यहाँ निखिल व हेतल ने जन्म लिया। इस प्रकार त्रिलोचना निखिल व हेतल की दादी माँ है। तो बड़ा भाई रमणीक लाल अंबानी का विवाह पद्मा वेन से हुआ। उनके यहाँ एक पुत्र व तीन पुत्रियों ने जन्म लिया। पुत्र का नाम विमल तथा पुत्रियों के नाम नीता, इला व मीना रखे गए। तो दूसरी बहन जसुमति का विवाह सी पटेल से से हुआ। वह उनके यहाँ बीरेन, अतुल, विमल व मनीष नाम के पुत्रों ने जन्म लिया। छोटे भाई नटवरलाल का विवाह स्मिता बेन से हुआ। उनके यहाँ दो बेटों विपिन व नीरज तथा दो बेटियों अनीता व टीना ने जन्म लिया। इस प्रकार अंबानी एक विस्तृत परिवार है। dhirubhai ambani का विवाह कोकिला बेन से हुआ। कहते हैं कि प्रत्येक सफल व्यक्ति के पीछे एक महिला का हाथ होता है। कोकिला बेन ने पति की सफलता में पूरा योगदान दिया। उन्होंने पति का पूरा भरोसा रखा व उनके वैवाहिक जीवन में कभी कोई विवाद न हुआ। वे विवाह के बाद पति के साथ अदन गई तथा बड़ा, बड़े बेटे मुकेश का जन्म वहीं हुआ। मुकेश का जन्म उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ। बाकी तीन बच्चों दीप्ति, अनिल व नीना का जन्म भारत में हुआ। मुकेश का विवाह एक समृद्ध परिवार की पढ़ी लिखी लड़की की की लड़, पढ़ी लिखी लड़की नीता से हुआ। उनके दो पुत्र व एक पुत्री हैं। पुत्रों का नाम आकाश व अनंत था। पुत्री का नाम ईशा है। धीरू भाई की बेटी नीना का विवाह चेन्नई के कोठारी परिवार के श्याम कोठारी से हुआ। कोठारी भी उद्योगपति हैं। दूसरी बेटी दीप्ति का विवाह गोवा के दत्तात्रेय सल सलगांव से हो गांवकर से हुआ। वे भी व्यवसाय में है। धीरू भाई की चौथी संतान अनिल है। उसका विवाह जानी मानी बॉलीवुड अभिनेत्री टीना मुनीम से हुआ। उनके दो पुत्र हैं, जय अनमोल, जय अंशुल। तो पुरस्कार व सम्मान, अगर हम पुरस्कार सम्मान तो यूएसए की बिजनेस वीक पत्रिका ने उन्नीस सौ अट्ठावन में dhirubhai ambani से स्टार ऑफ एशिया की उपाधि दी। उन्नीस सौ निन्यानवे में द टाइम्स ऑफ India ने उन्हें the most admired business leader घोषित किया। यह चुनाव टाइम्स की कमर्शियल वोटिंग के आधार पर हुआ। उन्नीस सौ निन्यानवे में धीरूभाई पावर पचास बिजनेसमैन में से एक चुने गए। यह सूची राजनीतिक, उद्योग व आर्थिक क्षेत्रों के दिग्गजों को लेकर बनाई गई थी। दिसंबर उन्नीस सौ निन्यानवे में भारतीय मर्चेंट चैम्बर ने dhirubhai ambani को भारतीय उद्योग व पूंजी बाजार में प्रगति, विकास व उपलब्धियों के लिए विजनरी एक्स्ट्राऑर्डिनरी ऑफ ट्वेंटियथ सेंचुरी चुना। India टुडे पत्रिका ने बीसवीं सदी में भारत के सौ निर्माता नामक संस्करण में उन्हें Arthur author of financial equity के रूप में चुना। यह संस्करण दिसंबर उन्नीस सौ निन्यानवे में निकला, निकाला गया। तो जनवरी 2000 में टाइम्स ऑफ India पोल में उन्हें वेल्थर, वेल्थ क्रिएटर चुना गया। जी नेटवर्क द्वारा प्रायोजित व Ernst and Ernst and Young द्वारा आयोजित event legends celebration of excellence में धीरू भाई को सदी का सर्वाधिक सराहा जाने वाला भारतीय चुना गया। धीरू भाई को 2000 में एशिया वीक ने फिर से एशिया की 50 शक्तिशाली शक्तिशाली हस्तियों में से एक चुना। तो मार्च 2000 में धीरू भाई को उनकी असाधारण औद्योगिक रचनात्मकता के लिए F F I C C I ने बीसवीं सदी का भारतीय उद्योगपति चुना। नवंबर 2000 में dhirubhai ambani को कैमटेक फाउंडेशन व केमिकल इंजीनियरिंग वर्ल्ड की ओर से मैन ऑफ द सेंचुरी चुना गया। भारत के रसायन उद्योग में योगदान के लिए यह पुरस्कार दिया गया। दिसंबर 2000 में उन्हें ग्रेटर मुंबई कॉरपोरेशन की ओर से प्रशस्ति पत्र दिया गया। वे 1999 से 2000 तक निरंतर इंडियाज मोस्ट एडमायर्ड सीईओ चुने जाते रहे। यह उपाधि बिजनेस बैरन्स व टेलर नेल्सन सारे टेरल नेल टेरल टेलर नेल, नेल्सन सारे फूल द्वारा किए गए सर्वेक्षण पर आधारित थी। अगस्त 2002 में उन्हें life time achievement in business excellence के लिए चुना गया। यह सम्मान द इकोनॉमिक टाइम्स द्वारा दिया गया। तो अगस्त 2002 में उन्हें फिर से India एचआरडी कांग्रेस ने लाइफ टाइम अचीवमेंट से सम्मानित किया। तो एक बड़ा शोमैन, धीरू भाई एक निपुण प्रबंधक व उद्यमी होने के अलावा बड़ा शोमैन भी थे। वे जानते थे कि आधुनिक जगत में विज्ञापन व बड़े इवेंट किसी सफल व्यवसायी के लिए कितना महत्व रखते हैं। केवल उत्पाद की गुणवत्ता ही काफ़ी नहीं होती, उसे ग्राहकों को बताना भी होता है। उन्होंने लोगों तक पहुंचाने के लिए विज्ञापन के महत्व को स्वीकार की स्वीकारा की सफलता की मार्केटिंग के लिए कीमती चुका मार्केटिंग के लिए कीमतें या कीमत चुकानी पड़ती है। वे लोगों को रिलायंस की भव्यता दिखाना चाहते थे। कुछ लोगों का यह को यह भी मानना है कि 80 के दशक में रिलायंस उद्योग के विशाल विज्ञापनों ने उसकी सफलता में विशेष योगदान दिया। तो अंतिम क्षण, तो dhirubhai ambani ने उनसठ वर्ष की आयु में ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल में अपनी अंतिम सांस ली। दिल व दिमाग दिमाग के स्ट्रोक के कारण उन्हें तेरह दिन पहले अस्पताल में दाखिल कराया गया था। वे कोमा में चले गए। अपनी संकल्प शक्ति के बल पर उनकी शरीर तेरह दिन तक संघर्ष उनकी शरीर उनका शरीर तेरह दिन तक संघर्षरत रहा। डॉक्टरों ने माना कि दो दौरों के बावजूद उनकी जीवन शक्ति बेजोड़ रही। कोमा की स्थिति में भी शरीर की प्रत्येक कोशिश ने हार मानने से इनकार कर दिया। उद्योग जगत में उद्योग जगत में संकट के समय में भी हार न मानने की प्रवृत्ति यहाँ भी दिखाई दी। तो और 6 जुलाई 2002 आधी रात से थोड़ा पहले धीरूभाई की मृत्यु हो गई। इस समाचार से पूरे देश में शोक की लहर दौड़ गई। जब कोई महान हस्ती या सफल व्यक्ति इस दुनिया से जाता है तो ऐसा ही होता है। सबको ऐसा जान पड़ा पड़ता है कि मानो उनका कोई अपना ही संसार से विदा हो गया हो। लोग अपने प्रिय की मृत्यु की वास्तविकता को मानने से ही इनकार कर देते हैं। उन्हें लगता है कि वह व्यक्ति जो जो वह व्यक्ति तो तो जैसे मृत्यु से भी परे था। dhirubhai ambani की मृत्यु पर भी लोगों ने कुछ ऐसा ही अनुभव किया। तो दोस्तों, हमने इस पूरी ऑडियो क्लिप को लगभग dhirubhai ambani, जो कि एक भारत के महान उद्योगपति शख्स हैं, इनकी हमने हिंदी ऑडियो क्लिप रिकॉर्ड कर ली है। तो आप आपको इस audio book को आप सुनते हैं तो आपको बहुत सारी चीज़ें जानने को मिलेंगी इनकी biography के बारे में। और thank you so much for listening my audio clip, and uh, and for more audio clip you can visit my channel and also can subscribe for uh, more knowledgeable content and more hindi audio clip for business standard, for motivational, for reading purpose. Many books we are also uploading on this channel and to continue in future. Thank you so much for watching my uh, channel and visiting and also listening my this audio clip. Thank you so much.